हेई गाईज आज का वीडियो है बहुत जादे स्पेशल विकाज आज हम बनाने वाले हैं ओनली 10 रूपीज में बनने वाला हेयर इसपाक क्रीम जिसका रिजल्ट मार्केट में मिलने वाले महंगे महंगे क्रीम से बहुत जादा बैने वाला है तो इसके लिए मैंने हैं बॉली वाल यूज कर सकते हैं उलजे हुए बालों को सुलजाने के लिए हमें चाहिए इस तरीक्ति का मोतिदातो वाला एक कॉम और पीसी के साथ अब हम यहां पे ले लेंगे बालों को गीला करने के लिए एक स्प्रेश बॉटल यह बहुत जादा जरूरी है गाईस तो ए अप्रिकेशन में आपको समझा जाएंगा कि इसका रिजल कितना जादा अच्छा होने वाला है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखे अभी भी बहुत सारे इंग्रीडियंट्स मैंने बताई नहीं है तो मैंने यहां यूज किया है दो लॉडियल कंडिशनर अगर आपके इंपोर्टेंस आपको पता ही है आपके बालो को कितने अच्छी तरीके से यह सॉफ्ट एंड शाइनी बनाता है तो कोई भी ब्रैंड का आप ले सकते हैं यहां पर मैंने टूपाउचिस यूज किया है दैन यहां पर हम ले लेंगे ओलिव ओईल तो अगर आपके पास ओलि आपके बालो को स्मूथ शाइनी और बहुत ही सॉफ्टर बनाता है तो इसके बानेफिट्स तो आपको बहुत सारे पता ही होंगे बालो को और ज्यादा शाइनी बनाने के लिए मैंने यहां यूज किया है हंकर्ड वन स्पोन यह खट्टा दही है गाईज यह बहुत चैकत करती है है साथी अब हम यहां पर ले लेंगे अलोवेरा जेल तो आप यहां पे कोई भी ब्रांड का यूज को सकते हैं मैंने पतानजली का लिया है तब आप यहां पे फ्रेश वाला अलोवेरा जल बिल्कुल भी यूज ना करे उसी रीजल्ट उतना अच्छ आपको मिलेंगा तो पतंजली का मुझे अलोवेरा जल बहुत जादा अच्छा लगता उसके रिजल्ट जो है बहुत जादा अच्छे रहते हैं आपके बालों को यह काफी मजबूत बनाता है शाइनी बनाता है और इसलिए में इस ब्रैंड को यूज करती हूं अलोवेरा जल के यह एंड बालों की जड़ों में जो है पहले आपको ऑली वोई से मसाज कर लेना है तन इससे अपलाइ करना है हमारे से हेर के उपर में I hope so कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होंगा अच्छा लगा होंगा तो लाइक शेर और सब्सक्राइब मिलती है बहुत जल एक नि Enjoy!